तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं अधिगम असक्षमता। यहाँ से आपका CTET में और टेट में दोनों एग्जाम में प्रश्न बनेगा, हंड्रेड वन परसेंट प्रश्न बनता है आपका। वीडियो छोटी ही रहेगी, इस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखिएगा और अपना फ़ायदा उठाइएगा। देखिए सबसे पहले जो आ, हम बात करेंगे वो बात करने वाले हैं डिस्थीमिया की। अब डिस्थीमिया होता क्या है वो चित्र के माध्यम से आप लोग समझ सकते हैं। देखिए ये जो होता है गंभीर तनाव की अवस्था होती है, गंभीर तनाव बच्चे में आ जाता है और इस मनोविकार का प्रतिकूल प्रभाव जो है वो बालक के अधिगम पर पड़ता है, यानी कि उसके पढ़ने पर, उसके सीखने पर पड़ता है। ये डिस्थीमिया की अवस्था में व्यक्ति की जो मन स्थिति होती है वो हमेशा निम्न रहती है, ठीक है, हमेशा वो निगेटिव ही सोचता है, ध्यान दीजिएगा डिस्थीमिया। हम लोग बात करते हैं दोस्तों डिस्कैलकुलिया, ये तो बिल्कुल सिंपल है, सब लोग जानते होंगे। देखिएगा ये आप लोग चित्र के माध्यम से भी देख पा रहे होंगे कि इसमें जो है वो गणित के कुछ वर्ड दिख रहे हैं, लेकिन अगर मैं बात करूंगा डिस्कैलकुलिया तो कैलकुलेटर किसके काम आता है? अगर हम लोग कैलकुलेटर की बात करते हैं, गणित गणित में काम आता है कि नहीं आता है कैलकुलेटर हमारे? आता है ना। तो जो गणित संबंधित विकार है, ठीक है, वो आपका डिस्कैलकुलिया में आता है, यानी कि एक ऐसी अधिगम अक्षमता होती है जिसमें बच्चे गणित को समझने में कठिनाई का अनुभव करते हैं और इसे जो है हम लोग किस नाम से जानते हैं। देखो ये प्रश्न भी बढ़िया है, आपका एक नंबर बन सकता है यहाँ पर। इसको दूसरे नाम से न्यूमेलेक्सिया के नाम से जानता है, न्यूमलेक्सिया के नाम से भी इसको जाना जाता है। किसको? डिस्कैलकुलिया को, ठीक है। दोनों विकार आप लोगों को पता लगे। अभी हम लोग बात करते हैं तीसरे नंबर पर। जैसे कि आप लोग चित्र के माध्यम से देख पा रहे होंगे, ये लेखन से संबंधित विकार है डिसग्राफिया, ये लेखन संबंधी असक्षमता है। इसमें या तो बच्चा ठीक से नहीं लिख पाता या उसकी लिखावट ठीक नहीं हो पाती। सामान्यतः इसका कारण जो होता है वो हथेली या अंगुलियों संबंधी गड़बड़ियां होती हैं। इसके अतिरिक्त ध्यान दीजिएगा, इसके अतिरिक्त मस्तिष्क संबंधी कुछ गड़बड़ी के कारण भी यह अधिगम अक्षमता उत्पन्न हो जाती है या संभव है। ध्यान दीजिएगा। तो डिसग्राफिया किससे संबंधित है? लेखन से संबंधित विकार आपका डिसग्राफिया होगी। इसके बाद करते हैं हम लोग बात करते हैं अलेक्सिया की। अलेक्सिया में क्या होता है डियर, यानी कि दिमाग की बात की जा रही है यहाँ पर। मस्तिष्क में किसी भी प्रकार की क्षति के कारण पढ़ने पर या पढ़ने में अक्षमता को अधिगम अलेक्सिया कहा जाता है, यानी कि इसको अलेक्सिया कहा जाता है। गाइज अलेक्सिया बहुत अच्छा रोग है, मतलब <laughs> रोग तो कोई भी अच्छा नहीं होता, लेकिन क्वेश्चन जो है ये वाला आपका एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। अच्छा ठीक है, कभी आप लोग सोचने लगो कि सर ये रोग अच्छा होता है, रोग कोई अच्छा नहीं होता, ये क्वेश्चन जो है एग्जाम के लिए बढ़िया है। मस्तिष्क में किसी प्रकार की क्षति के कारण पढ़ने में असक्षमता को अलेक्सिया कहा जाता है। इसे शब्द अंधता या पाठ अंधता या विजुअल अफेजिया के नाम से जाना जाता है।
आपको ये तीन नाम याद रखने हैं, शब्द अंधता, पाठ अंधता या विजुअल अफेजिया। किसको कहा जाता है? साथियों, अलेक्सिया को कहा जाता है। इसके बाद बात करेंगे हम लोग अफेजिया की। आगे बढ़ते हैं हम लोग अफेजिया के बारे में जान लेते हैं। मस्तिष्क में क्षति के कारण बातचीत करने में आंशिक या पूर्णतः असक्षमता अफेजिया कहते हैं, सॉरी डिस्फेजिया कहते हैं इसको, डिस्फेजिया कहते हैं हम लोग, ठीक है। और सेम थोड़ा सा ये वाला जो है आपका अफेजिया और डिस्फेजिया, दोनों को ध्यान से देख लेना। पहले वाले में भी आप लोगों को क्या मिल रहा है बातचीत करने में, लेकिन दूसरे को पढ़ेंगे अंतर शामिल, अंतर आप लोगों को समझ में आना चाहिए। अफेजिया भाषा एवं संप्रेषण अधिगम अक्षमता को अफेजिया कहा जाता है। दोस्तों कम्युनिकेशन संबंधी विकार, इससे पीड़ित छात्र मौखिक रूप से सीखने एवं अपने विचारों को अभिव्यक्त प्रदान, अभिव्यक्ति प्रदान करने में कठिनाई का अनुभव करता है। यानी कि वो बालक जो है अपनी बात को दूसरों के सामने अच्छे प्रकार से नहीं रख पाता, अच्छे ढंग से नहीं रख पाता, ठीक है। दोस्तों सामान्यतः मस्तिष्क में कोई कमी अगर आप लोगों की हो जाती है, कोई क्षति हो जाती है, तो ये विकार उत्पन्न आपका हो जाता है। इतना भी आप लोगों को ध्यान में रखना है। इसके बाद बात करेंगे हम लोग यहाँ पर डिस्प्रेक्सिया। तो ये जो है अप्रेक्सिया का एक प्रकार है जिसमें व्यक्ति मस्तिष्क में क्षति के कारण सूचना गतिक कौशलों में निर्भरता नहीं हो पाता। वह हाथ एवं आंखों के बीच समन्वय एवं संतुलन स्थापित नहीं कर पाता। डिस्प्रेक्सिया तंत्रिका तंत्र संबंधी विकार है जिसे हम लोग जो है सेंसरी इंटीग्रेशन डिसऑर्डर कहते हैं। तो इसका नाम आप लोग जो है दूसरा नाम ध्यान दीजिएगा, किसका? डिस्प्रेक्सिया का। तो एक नंबर का प्रश्न आपको मिलेगा ही मिलेगा इस वीडियो से। सभी साथियों से रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और दोस्तों बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। अलेक्सा की बात करेंगे, यह एक ऐसा शारीरिक विकार है जिसके कारण व्यक्ति मांसपेशियों के संचालन में संबंध सूक्ष्म गतिक कौशल जैसे कि लिखने, चलने, टहलने, बोलने में निपुण नहीं हो पाता। ये भी आपका इंपॉर्टेंट है, मोस्ट आपका। तो ये जो है मस्तिष्क में सेरेब्रम में क्षति के कारण आपका होता है। उसके बाद बात करते हैं Dislekshiya की। ये आप लोगों का बिल्कुल सिंपल ही है, जैसे बी को डी पढ़ना है ना, एम को डब्लू पढ़ना, आ, सा को वाज पढ़ना है ना, न्यूक्लियर को अनक्लियर में मतलब अंतर नहीं समझना। तो ये क्या होता है, Dislekshiya होता है। पठन संबंधी विकार जो होता है वो Dislekshiya होता है। तो छोटी वीडियो मैंने आप लोगों को दी है, लेकिन आप लोगों को I hope यहाँ से एक प्रश्न जरूर मिल जाएगा। Thank you so much. Next video आपकी कौन से टॉपिक पर बनाई जाए वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you.